दोस्तों ये है Apple AirPods Pro, इसका रिव्यू मैंने कर दिया है और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आप इस Apple AirPods Pro को अपने Android स्मार्टफोन के साथ में कनेक कर सकते हैं एस वीडियो का लाइक कीजिए और देख देर रहे हैं नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गोगी और ये है Apple AirPods Pro, ये बहुत ही कमाल का true Bluetooth wireless earbuds है जो खास Apple devices के लिए बनाया हुआ है ये इसे खोलते ही मुझे आइडिया मिल जाता है कि ये Apple AirPods Pro है इसका जो charger है उसमें कितनी बैटरी बची हुई है और जो individual earbuds है उनमें कितनी बैटरी बची हुई है चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से आप ये Apple AirPods Pro है इसे Android smartphone के साथ में connect कर सकते हैं तो सबसे पहले अगर आप इस case की तरफ ध्यान दें पीछे की तरफ जो circle आप देख रहे हैं ये basically circle नहीं है बलकि एक button है तो इस button का उप्योग करके आप Android device के साथ में इसे connect कर पाएंगे तो सबसे पहले आपके पास जो Android device है उसमें जो Bluetooth option है उसमें जाईए और नया device को pair करने की कोशिश कीजिए तो ये जो button है यहाँ पर AirPods Pro पर इसे मैं कुछ दिर प्रेस करता हूँ और hold करता हूँ और यहाँ प जो लाइट है वो चेंज हो गई है और यहाँ पर मुझे Apple AirPods Pro दिख रहा है मुझे यहाँ पर टैप करना है और अब यह लीजिए पैर हो गया है बहुत ही आसान है अब मैं यह Apple AirPods Pro का उप्योग कर सकता हूँ यह इस Android smartphone के साथ में connect हो गया है तो चलिए इसकी मैं quality check करता हूँ और आपको बताता हूँ तो दोस्तों यह जो Apple AirPods Pro है यह Android smartphone के साथ में connect हो गया है लेकिन इसकी quality कैसी है मैं आपको बताता हूँ जो audio experience है काफी बढ़िया है जैसे मुझे Apple iPhones के साथ में मिल रहा था जब मैंने इस Earbuds को Apple iPhone के साथ में connect किया हुआ तो उसी परिकार की quality मुझे मिल रही है लेकिन कुछ features है जो Apple iPhone पर चलते हैं वो Android पर नहीं चलने वाले हैं उधान के तौर पर जब मैं इन earbuds को कोई भी अबट को निकालता हूं तो Apple device पर जो भी मीडिया में प्ले कर रहा हूं वो पॉस हो जाता है तो यहां पर ऐसा नहीं हो रहा है लेकिन अच्छी बात य यहां पर edge पर उसे press करके hold करना है जैसे Apple devices पर होता है उसी प्रकार से Android devices पर भी आपको जो active noise cancellation है वो मिलने वाला है तो बस यहीं अंतर है कुछ features जो iPhone पर चलते हैं वो Android devices पर नहीं चलने वाले हैं मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूं कि PUBG गेम मैंने Android smartphone पर खेला है इन AirPods Pro का उप्योग करके मुझे कोई भी lag नजर नहीं आया वैसे अगर आप ये Apple AirPods Pro खरीदने का सोच रहे हैं तो तभी खरीदिए जब आपके पास iPhone हो या फिर अगर आपको किसी ने gift कर दिया है या फिर इसका जो pricing है बहुत ही कम हो गया है आपको अच्छे price में मिल रहा है और आपने खरीदा हुआ है और आपके पास Android Smartphone है तो मैंने अपको बता दिया किस प्रकार से आप ये जो AirPods Pro है इसे आपके Android Smartphone के साथ में कनेक कर सकते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगा कमेंस के मादिम से आप मुझे बता सकते हैं ये इस वीडियो को लाइक कीज और देखते रहिए